दोस्तो ठगफ हिंदुस्तान करीबन 200 साल पुरानी भारत की एक ऐसी सची घटना पर अधारित फिल्म है जिसकी उपर ब्रिटिन के रायटर फिलिप मैकडो टेलर ने 1849 में एक पूरी किताब ही लिख डाली थी जिहां ये कहानी है भारत की ठगों की जिन्होंने अंग्रेजी हकूमत की जड़े हिला दी थी कहा जाता है जब अंग्रेजों से हमारे देश के लगभग सारे राजाओं ने हार मान लिया था तो ये ही ठग थे जिन्होंने अंग्रेजों के नाकों में दम कर रखा था उन्हें पता ही नहीं चलता था कि यात्रा पे निकले लोग गायब कहां हो जाते हैं ब्यावसाई होया यात्री या फिर कोई अंग्रेज सिपाही ही क्यों नहीं हो किसी का कोई पता नहीं चलता था सफर पे निकले लोग रहस्यमई तरीकों से गायब हो रहे थे पुलिस की फाइले लापता लगों की सिकायतों से भरती जा रही थी इन लुटेरों का दिल्ली से लेकर ग्वालियर और जबलपूर तक इस कदर खौफ था कि लोगों ने इस रास्ते से जाना तक बंद कर दिया था आलम ये हो गया था कि इस्ट इंडिया कंपनी को एक फर्मान जारी करना पड़ा फर्मान के मताबित कोई भी सैनिक या यात्री इकका दुक का यात्रा नहीं करेगा लोग हमेशा समूह में ही घर से बाहर निकलेंगे फिर भी ये ठग इतने सातिर थे कि पूरे के पूरे समूह को ही अपने जाल में फसा ले थे इनी ठगों की कहानी है ठग सफ हिंदुस्तान दोस्तो इस फिल्म में आपको पहली बार एक साथ काम करते वे दिखेंगे फिल्म इंडस्टरी के दो महानायक अमीर खान और अमिता बच्चन आपको बता दूँ कि इससे पहले अमिता बच्चन अमीर खान के साथ बहुत पहले लगान मुवी में ओफ स्क्रीन काम किया है जहां उन्होंने फिल्म में सिर्फ अपनी आवाज दी है साथ ही ठग अफ हिंदुस्तान में इनके साथ होंगी केटरिना और फातिमा सनासेख गिनिस बुक अफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम दर्श कराने वाले ये लुटेरे कोई मामूली लुटेरे नहीं थे देखते ही देखते बहुत ही कम समय में लाखों लोगों को मौत के घाट उतार दिया इन ठगों से इस्ट इंडिया कंपनी इतनी डर गई कि वो इन्हें पकड़ने के लिए सन 1809 में कर्नल स्लीमेन को बृटेंड से बुलाया लुटेरे इतने चालाग थे कि जब कर्नल अपने सिपाहियों के काफिले के साथ जबलपूर आ रहा था तो उनसे दो माइल दूर चल रहा आखरी काफिला रास्ते से ही गायव हो गया और कभी लोटके नहीं आया हाला कि कर्नल स्लीमेन को सुरुवाती जाच में ही पता चल गया कि इन गायव होते लोगों के पीछे ठगों का एक बड़ा गिरोह काम कर रहा है जो जबलपूर और ग्वालियर के जंगलों में भटकता रहता है कर्नल स्लीमेन दीन रात तहकीकात करने में लगा रहा आखरी में उसे पता लगा कि इन ठगों की कुल संख्या पांसो के आसपास है और ये अपनी एक खुद की ही भासा के इस्तिमाल करते हैं जिसे रामूसी कहते हैं दोस्तो यह एक संकेतिक भासा है इन ठगों में आपस में चार तरह की टोली बटी होती थी पहली टोली की ठगों का काम था सफर पे निकलने वाले मुसाफिरों के साथ मुसाफिर बनके उनके साथ घुल मिल जाना मुसाफिर इन्हें पहचान नहीं पाते थे एक दो दिन में ही ये ठग पता कर लेते थे कि इनके पास कितना पैसा और खाने पीने की चीज़े हैं और फिर ये दूसरी टोली को खबर कर देते और उनके आने के बाद रात के खाने में बहुत ही चतुराई से ये ठग बेहोसी की दवा मिला देते जब व्यापारियों का जुन्ट बेहोस हो जाता तो ये अपना काम सुरू करते और बारी-बारी से सबका गला घोट कर मार देते जिसके लिए वो एक मामुली सा रुमाल इस्तिमाल करते जिसके दोनों छोरों पर एक एक सिक्का बांद कर उसे मुठ्छे में फसा लेते फिर तिसरा गिरोह आता और इन मुसाफिरों का पैसा, कहने, कपड़े, खाने पिने की चीज़े जो कुछ भी हाथ लगता उसे लूट लेते और चोथा गिरोह इन लासों को ठिकाने लगाने का काम खरता जंगल में ही एक बड़ा सा गड़ा खोदा जाता लासे कम जगा लें इसलिए उनके पैरों की हड्डिया तोर दी जाती थी इसलिए गायब हुए काफिलों में से पुलिस को कभी किसी की लास तक नहीं मिली इन ठगों का सरदार था बहराम ठग करनल स्लिमेन ने इसके कई साथी ठगों को पकड़ कर सरयाम फासी दे दी लेकिन उसका निसाना था बहराम ठग आखिर दस सालों तक चक्मा देने के बाद करनल ने उसे पकड़ ही लिया बहराम ठग ने अपने सारे गुनाह कबूल किये दोस्तो उसने सो दोसो या चार सो नहीं बलकि पूरे 931 हत्याएं खुद अपने उस एक छोटे से रुमाल से की थी धीरे धीरे बाकी के सारे ठग और उनके गुनाह सामने आने लगे अभी तक पूरे 200 के तिहांस में इतनी बड़ी तादात में हत्याएं कभी नहीं हुई थी ग्रफतारी के एक साल के बाद बहराम ठग को सब के सामने पेर से लटका कर फांसी दे दी गई ठग बहराम का कबूल नामा जिस फाइल में दर्ज हुआ उसे अधार बना कर एक किताब लिखी गई जिसका नाम था Confession of Thug जो अपने जमाने में ब्रिटेन की बेस्ट सेलर बुक रह चुकी है Thug of Hindustan इसी किताब पर धारित फिल्म है फिल्म में आमीर खान ठग बहराम का किरदार निभाते नजर आएंगे और अमिताब बच्चन इसके साथ ही ठग सायद आमीर अली का किरदार निभाएंगे आपको बता दू कि ठग बहराम का किरदार पहले रितिक रोसन को दिया जाने वाला था लेकिन उनके मना करने के बाद ये रोल आमीर खान को मिला दोस्तों आपको क्या लगता है ये फिल्म रजनी कांत और अक्षे कुमार की आने वाली फिल्म रोबोट 2 को पीछे छोड़ पाएगी कमेंट में हमें जरूर बताएं और ऐसे ही वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सबस्क्राइब करके बेल के बटन को जरूर दबाएं धन्यवाद